नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सनातन धर्म में स्त्रियों को देवी का दर्जा दिया गया है। शायद इसलिए यह कहा जाता है कि जिन घरों में स्त्रियों का सम्मान किया जाता है, उन घरों में देवी देवताओं की असीम कृपा बरसती है। दोस्तों, कहते हैं कि स्त्री ही मकान को घर बनाती है और एक कामयाब पुरुष के पीछे भी किसी स्त्री का ही हाथ होता है। इसलिए घर की स्त्री को सदियों से माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। दोस्तों, एक स्त्री अपने पति के लिए या फिर अपने परिवार के लिए लक्ष्मी के समान भाग्यशाली है या नहीं, इस बात का अंदाजा उसके शरीर के कुछ निजी अंगों से भी लगाया जा सकता है। दोस्तों, Chanakya Niti और समुद्र शास्त्र में महिलाओं और पुरुषों के कई शुभ अंगों के बारे में बताया गया है, जिन्हें देखकर उनके वर्तमान और भविष्य के बारे में जाना जा सकता है। दोस्तों, इसके अलावा उन अंगों की मदद से उनके भीतर छुपे हुए रहस्य को भी जान सकते हैं। दोस्तों, अब यहाँ सवाल ये है कि आखिर जिन महिलाओं के निजी अंग बड़े होते हैं तो वे किस तरह की होती हैं? तो चलिए दोस्तों, इस सवाल का जवाब हम आपको वीडियो के माध्यम से देते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के मुताबिक महिलाओं के निजी अंग अगर बड़े हैं और सामान्य आकार से थोड़े बड़े दिखाई देते हैं तो ये उनके लक्ष्मी स्वरूप और भाग्यशाली होने का संकेत देते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वीडियो के माध्यम से जरा विस्तार से। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करना और इस जानकारी को दोस्तों के साथ शेयर भी करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों, अब आज की जानकारी से आपको रूबरू करवाते हैं। दोस्तों, नंबर एक, लंबी गर्दन। शास्त्रों के अनुसार जिन स्त्रियों की गर्दन सामान्य आकार से थोड़ी लंबी होती है तो ऐसी स्त्रियां भाग्यशाली मानी जाती हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि लंबी गर्दन वाली स्त्री सुख और ऐश्वर्य भोगने वाली होती है। दोस्तों, नंबर दो है लंबे कान। जिन स्त्रियों के कान सामान्य से लंबे होते हैं, ऐसी स्त्रियों के बारे में कहा जाता है कि वो भाग्यशाली होने के साथ ही लंबी आयु वाली भी होती हैं। दोस्तों, नंबर तीन है लंबे बाल। जिन स्त्रियों के बाल लंबे होते हैं, वैसी स्त्रियां सुंदर होने के साथ साथ भाग्यशाली भी मानी जाती हैं। दोस्तों, सनातन धर्म में देवी के बाल भी लंबे दिखाए जाते हैं, क्योंकि महिलाओं के लंबे बाल शुभता और भाग्यशाली होने का संकेत देते हैं।
दोस्तों, नंबर चार है मांस युक्त जांघ। ऐसी मान्यता है कि जिन स्त्रियों की जांघ मजबूत और मांस युक्त होती है, उन स्त्रियों को भाग्यशाली माना जाता है। दोस्तों, नंबर पाँच है बड़ा सिर। पुराणों के अनुसार सामान्य से बड़े सिर वाली स्त्रियां भी भाग्यशाली मानी जाती हैं। ऐसी स्त्रियां अपने परिवार के लिए ऐश्वर्य लाने वाली और भाग्यशाली होती हैं। दोस्तों, नंबर छः है लंबे पैर। जिन स्त्रियों के पैर लंबे होते हैं, उनके बारे में कहा जाता है कि उनके पैर माता लक्ष्मी के चरणों के समान शुभ होते हैं और ऐसी स्त्रियां अपने घर परिवार को सुख संपत्ति से भर देती हैं। दोस्तों, नंबर सात है लंबे हाथ। जिन स्त्रियों के हाथ सामान्य से थोड़े लंबे होते हैं, वो भाग्यशाली मानी जाती हैं। ऐसी स्त्रियां अपने पति और परिवार वालों के लिए भाग्यशाली साबित हो सकती हैं। दोस्तों, नंबर आठ है गहरी नाभि। जिन स्त्रियों की नाभि बड़ी और गहरी होती है, ऐसी स्त्रियां धनवान, भाग्यशाली होने के साथ ही शुभता का संकेत देती हैं। ऐसी स्त्रियां परिवार को सुख देने के साथ साथ धन वैभव और संतान से युक्त होकर जीवन भर आनंद भोगती हैं। दोस्तों, महिलाओं के शरीर के इन अंगों के भाग्यशाली होने की बात पूरी तरह से तथ्यों पर आधारित है। दोस्तों, वीडियो में हमने आपको जो भी बताया वो कोई हमारे अपने निजी विचार नहीं हैं, बल्कि सनातन धर्म के शास्त्रों और पुराणों में महिलाओं के बारे में ये सब कुछ लिखा हुआ मिलता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।